तो भाई साहब कैसे हो आप सभी के सभी लोग? तो BGMI हमारा बैन नहीं हो रहा है, यहाँ तक सारा ठीक ठाक सा चल रहा है। तो हम भी हमारे next classic crate और प्रीमियम क्रेट के लीक्स को देख लेते हैं, क्या कुछ यहाँ पर नया आने वाला है, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ। तो जैसा कि भाई साहब आप सभी को पता है कि पहले भी क्लासिक क्रेट के अंदर हमें free M24 gun देखने को मिला था, जो काफ़ी सारे लोगों ने निकाला भी था, काफ़ी सारे लोगों को नहीं भी मिला था। तो अब जो ये next classic crate आ रहा है, इसमें कौन सी अपग्रेडेबल गन आ रही है वो भी मैं बताने वाला हूँ, और उसकी रिलीज डेट क्या होने वाली है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो होने वाली है काफ़ी इंटरेस्टिंग दोस्तों, तो वीडियो को कर दे एक लाइक फटाफट से, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि यहाँ पर भी नया कंटेंट मिलता है। जो देखने को मिल रहा है वो ऑरेलियन मैग्नेटिक कवर है, यानी कि हेड गियर है, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके साथ में ऑरेलियन मैग्नेटिक सेट है, जो कि एक मिथिक है। तो यहाँ पर एक तो हमें ये मिथिक मिल गया है, और दूसरा यहाँ पर हमें जो इसका हेड मिल रहा है वो लिजेंडरी है, सेट मिथिक है और हेड लिजेंडरी है। तो उसी के साथ में यहाँ पर हमें पूरा सेट कंप्लीट देखने को मिल जाता है। उसी के साथ में यहाँ पर लेडी सेट भी है, जो कि यहाँ पर सोलर ड्रेसर कवर है, और उसी के साथ में इसका जो सोलर ऑर्सेल सेट है वो भी मिथिक है, और इसका जो हेड है यानी कि हेड कवर है वो लेजेंडरी है। तो यहाँ पर हमें दो मिथिक मिल गया है। तो यार ये अच्छी खासी बात है यहाँ पर कि हमें बात है कि हमें यहाँ पर दो मिथिक में देखने को मिल रहा है। उसी के साथ में यहाँ पर हमें मिल जाता है एक हेलमेट। तो हेलमेट भी लेवल वन टू थ्री वाला है, तो वन में ऐसा, टू में इस टाइप का दिखता है, और लेवल थर्ड में कुछ इस टाइप का दिखता है, जो ठीक ठाक सा है, इतना अच्छा भी नहीं है। उसके बाद में यहाँ पर हमें देखने को मिलता है एक बैकपैक, जो कि यहाँ पर विंटेज बैकपैक है, यानी कि पुराने ज़माने की जो घड़ियाँ होती थी, विंटेज क्लॉक बैकपैक, उस टाइप का ये यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इसमें भी लेवल वन टू और थ्री, मतलब काफ़ी खूबसूरत सा जो है यहाँ पर हमें देखने को ये मिल रहा है। उसी के साथ में यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है एक पेन, जो कि मुझे ऐसा लगता है कि ये पबजी के अंदर आपको देखने को मिलेगा, BGMI के अंदर नहीं आने वाला है। तो ये भी काफ़ी खूबसूरत है। उसी के साथ में मिनी फोर्टीन मिल जाती है हमें गोल्डन पैरागॉन, तो इसका भी लुक और टेक्सचर बहुत ही प्यारा सा है यहाँ पर, जो कि ये भी एक लेजेंडरी होने वाली है। और यहाँ पर हमें एक एम ट्वेंटी फोर देखने को मिलने वाली है, जो कि पबजी के अंदर देखने को मिलेगी। BGMI का मुझे पता नहीं है कि BGMI में हमें मिलेगी या नहीं।
इसी के साथ यहाँ पर
हमें और कुछ क्या देखने को मिलने वाला है, क्योंकि हमें <clears throat> next classic crate के अंदर दो में तो मिल गई है, और काफ़ी कुछ क्या देखने का बच गया है वो मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ। यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है डायमंड हेड गियर, जैसा कि आप देख सकते हैं डायमंड हेड गियर है यहाँ पर, काफ़ी अच्छा हेड गियर देखने को मिल रहा है। डायमंड एम टू फोर है यहाँ पर। उसी के साथ में यहाँ पर हमें बैकपैक मिल रहा है डायमंड का, तो ये भी बहुत खूबसूरत है। उसके बाद में डायमंड हेलमेट है, और यहाँ पर हमें एक मिल जाती है मोल्टो कॉकटेल, जो कि ये भी अच्छी है। और ये है एक हमारा मैग्नेट सेट, और यहाँ सोलर और सेट और डायमंड सेट। ओ भाई साहब, यहाँ पर हमें तो तीन मिथिक देखने को मिल गई। ये भी मिथिक है जो कि डायमंड मैग्नेट सेट हमें देखने को मिल रहा है। बहुत खूबसूरत लुक इसका लग रहा है, वाइट है। उसी के साथ में यहाँ पर मिनी फोर्टीन जो मैं पहले आपको दिखा चुका हूँ, वहीं पर हमें एक ये सेट मिल जाता है, और सेल सेट है। और एपिक के अंदर हमें यहाँ पर मिलने वाली है नोटी क्रिसमस बग्गी, जो कि काफ़ी खूबसूरत दिख रही है। उसी के साथ में यहाँ पर हमें एक मेड हेडबोर्ड और मेड सूट देखने को मिल रहा है, ये भी अच्छा है। यहाँ ब्लडी मेड सूट हैगा और ये हैगा एक फिजिशियन सूट, जो कि हमें एपिक के अंदर देख, देखने को मिलने वाला है। सस्ती क्रेट है। और यहाँ पर हमें एक मिलने वाला है टॉप सूट, बॉटम, और ये जो है काफ़ी पहनने के बाद में काफ़ी अच्छा लगता है। यहाँ पर हमें ब्लड पैक शूज़ भी मिल जाते हैं, वो भी अच्छा है। यहाँ पर सिर्फ कैरेक्टर अच्छा होना चाहिए। उसके साथ में यहाँ पर आपको पैराशूट देखने को मिल जाता है। एक एम फोर की जो है स्किन देखने को मिल रही है, काफ़ी खूबसूरत स्किन है। यहाँ पर हमें एरोप्लेन मिल जाता है, वंडर फिनिश वाला एरोप्लेन है, ये भी बहुत अच्छा दिख रहा है। यहाँ पर आपको ए के एम की स्किन देखने को मिल रही है, ये भी अच्छी है। उसी के साथ में एम वन सिक्स की स्किन देखने को मिल रही है। यहाँ पर आपको स्कॉर्पियन देखने को मिल रही है, वो भी अच्छी स्किन है यहाँ पर। उसी के साथ में एक ड्रेस दिख रही है जो कि एपिक के अंदर दिख रही है, बट ये एक लिजेंडरी ड्रेस मुझे देखने को मिल रही है एपिक के अंदर। काफ़ी खूबसूरत सी ड्रेस है यहाँ पर। उसी के साथ में एक ये ब्रिगेंड एक मिनी 14 हमें देखने को मिल रही है।
तो भाई साहब यहाँ पर मैं सेकंड
क्लासिक क्रेट के बारे में आपको सब कुछ सारी लिंक्स बता चुका हूँ। अब हम यहाँ पर बात करेंगे थर्ड प्रीमियम क्रेट्स की। तो थर्ड प्रीमियम क्रेट्स के अंदर हमें और क्या-क्या देखने को मिलने वाला है। थर्ड प्रीमियम क्रेट के अंदर हमें सबसे पहले जो देखने को मिला है वो रूथलेस फाल्कन कवर है, जो कि यहाँ पर एक मुर्गे टाइप सा हेड हमें दिया है, बहुत खूबसूरत लग रहा है, मुझे काफ़ी अच्छा लगा। उसी के साथ में यहाँ पर फाल्कन सेट भी है, तो फाल्कन सेट भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। इसका ग्रीन वाइट का जो कॉम्बिनेशन है बहुत ही बेस्ट कॉम्बिनेशन है। ये सब लिजेंडरी है दोस्तों, यहाँ पर मिथ कुछ भी नहीं है, यानी कि इसमें मिथ नहीं होने वाला है और सब कुछ लेजेंडरी यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाला है। उसी के साथ में हमें मिलने वाली है यहाँ पर एक यूजी की स्किन, जो कि ग्लेडर एमरलेड यूजी है। बहुत खूबसूरत लुक है इसका, ग्रीन और येलो का जो कॉम्बिनेशन है इसका बहुत ही प्यारा कॉम्बिनेशन यहाँ पर दिया गया है। तो ये कॉम्बिनेशन भी मुझे अच्छा लगा। उसी के साथ में यहाँ पर इसका जो पूरा सेट है वो भी काफ़ी अच्छा लगा। आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर से बता देना। वहीं पर हमें एक हेलमेट मिल जाता है लेवल वन टू थ्री वाला, जो कि मैस्ट्री डांसर हेलमेट है। तो ये हेलमेट जो है सेकंड लेवल में ठीक है, थर्ड लेवल में मुझे अच्छा लगा, बट ये कॉमन सा हेलमेट है, काफ़ी सारे क्रेट्स के अंदर या काफ़ी सारे प्रीमियम क्रेट्स के अंदर हमें देखने को मिल चुका है पहले। हमारा थर्ड प्रीमियम क्रेट था दोस्तों, तो इसके अंदर हमें साफ साफ नजर आ रहा है कि सब कुछ लिजेंडरी है, मिथिक कुछ भी नहीं होने वाला है इसके अंदर। जबकि पहले जो नेक्स्ट क्लासिक क्रेट हमने देखा उसके अंदर हमें तीन तीन मिथिक देखने को मिली। तो, तो अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं रिलीज डेट की दोस्तों। तो आप स्क्रीन के ऊपर देखिए, यहाँ पर आपको एक क्लासिक क्रेट दिख रहा है जो कि हमारा अभी क्लासिक क्रेट चल रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ऊपर लिखा हुआ है 21 डेज, यानी कि 21 दिन और बचे हैं इस क्लासिक क्रेट में। तो ये क्लासिक क्रेट खत्म होएगा और हमारा जो नया सेकंड क्लासिक क्रेट है वो यहाँ पर लॉन्च हो जाएगा। तो ये तो हो गई हमारी यहाँ पर रिलीज देने वाले हैं, वो कौन सी गन है जो हमारी अपग्रेडेबल गन आने वाली है, तो वो भी मैं आपको यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ जो इसके अंदर एक लायन सेट जो आने वाला है।
तो बात करने की बात दिखा देता हूँ फटाफट।
यहाँ पर आप देख सकते हैं किलर टून एम ट्वेंटी फोर। तो भाई साहब यहाँ पर भी जो है फिर से हमें एम ट्वेंटी फोर देखने को मिलने वाली है, पहले भी जो देखने को मिली थी उसी टाइप से। यहाँ पर हमें एक लायन चैंपियन सेट देखने को मिलने वाला है जो कि काफ़ी खूबसूरत सेट है। ये भी सब जो है लिजेंडरी होने वाला है। एम टू फोर भी जो है वो लिजेंडरी है। उसी के साथ में यहाँ पर हमें मिल जाती है जी थर्टी फाइव। ये हमारा एम टू फोर का लुक है और ये पूरा जो है हमारा टाइगर वाला सेट है। उसी के साथ में यहाँ पर नॉर्डिक किटिंग भी मिल जाती है हमें, जो कि मुझे काफ़ी पसंद है। काफ़ी सारे यहाँ पर सस्ते सस्ते सेट भी है जो आपको दिखा देता हूँ। ये वाला सेट भी अच्छा है, ये भी अच्छा है। उसी के साथ में ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा, ब्लैक एंड वाइट का कॉम्बिनेशन, ये सेट भी बहुत अच्छा दिखने में है। उसी के साथ में यहाँ पर आर्मी ग्रे है, जॉकेट है, बोट्स है और ये एक क्यू बी जी की जो है वो स्किन है। उसी के साथ में एक बाइक भी हमें देखने को मिलने वाली है, मोटर बाइक। उसी के साथ यहाँ पर हमारे साथ एक और यहाँ पर जो लेडी पैक है वो भी है। यहाँ पर काफ़ी सारी गन्स वगैरह भी है जो कि स्किन काफ़ी अच्छी है इनकी, जो फॉरेस्ट रिवेंजर गन्स हमें देखने को यहाँ पर मिल रही है। उसी के साथ में ये पूरा सेट है, यूनिफॉर्म है, जो कि मैं आपको सब कुछ दिखा चुका हूँ पहले भी। तो यही सब कुछ हमें यहाँ पर सस्ती क्रेट के अंदर देखने को मिलने वाला है, जो कि एपिक क्रेट होने वाली है उसी के अंदर। तो ये सब जो थी हमारी, मैंने आपको बता दिया कि हमारी अपग्रेडेबल गन वापस से एम टू फोर ही आने वाली है। यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको नेक्स्ट क्लासिक क्रेट के बारे में बता, बता दिया और थर्ड प्रीमियम क्रेट भी आपको दिखा दी, जो उसके जितने भी लिंक्स थे सब कुछ मैंने यहाँ पर बता दिया। तो आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर से करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही था, फिर मिलते हैं नई वीडियो नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, जय हिंद।